हेलो फ्यूचर माइनर, स्वागत है एक बार फिर से आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल और पसंदीदा यूट्यूब चैनल MINING MYSTERY में। आज हम देखने जा रहे हैं अंडरग्राउंड कोल माइनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक्सप्लोजन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही important topic coal dust explosion. उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया करके वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके एक सब्सक्राइब से मेरे अंदर का कॉन्फिडेंस और उत्साह जो है वो डबल हो सकता है। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग देखने जा रहे हैं COAL DUST EXPLOSION। उसका कुछ हम लोग मैकेनिज्म देखेंगे कि ये होता कैसे है, क्यों होता है, कौन कैसे होता है, मतलब कौन कौन सा फैक्टर गवर्न करता है। ये तो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा बन जाएगा। लेकिन आप लोग को अगर इस पर भी वीडियो चाहिए कि फैक्टर कौन कौन सा गवर्न करता है और क्या क्या इसका रीज़न है COAL DUST EXPLOSION होने का, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर दीजिएगा, मैं इस पर कल एक वीडियो बना दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं mechanism of COAL DUST EXPLOSION, ये कैसे होता है। ठीक है, चलिए पॉइंट को देखते हैं। It has been established by experiment and on the basis of studies number of explosion that coal dust when suspended in air as a cloud is capable of bursting into an explosion. COAL DUST EXPLOSION कब होता है? जब ऐसे फिगर देखिएगा, ऐसे जब कोल डस्ट एक ऊपर में एक क्लाउड बना देता है, उसके बाद जब उसमें प्रॉपर अमाउंट ऑफ हीट उससे कोलाइड होता है एक सफिशिएंट लेंथ के टाइम, मतलब कुछ इंटरवल तक उसमें कोलाइड होता है, सफिशिएंट जो हीट होता है, तब जाके COAL DUST EXPLOSION होता है। मतलब एक आपने क्या देखा COAL DUST EXPLOSION होने का रीजन कि जब ये कोल डस्ट क्लाउड बन के, जब कोल का डस्ट ऊपर क्लाउड बन के जब जमा होता है तब क्या होता है, ये फिगर कोल डस्ट का नहीं है, ये बस एज अ क्लाउड का, स्मोक का क्लाउड का फिगर है। लेकिन ऐसे ही जब अंडरग्राउंड माइंस में क्लाउड बन जाता है कोल डस्ट का, तब क्या होता है, वो कैपेबल होता है किसका, बस्टिंग का, फटने का। और फटता कैसे है, एक्सप्लोजन के रूप में फटता है। ठीक है, चलिए आगे इसका कुछ पॉइंट देखते हैं हम लोग, जिस पॉइंट से आपको और अच्छे से क्लियर होगा कि ये कैसे होता है। When coal dust in the air is as form of cloud in contact with a source of heat for sufficient length of time, it can explode and the explosion can travel in the mines over a long distance. अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, उससे आप अच्छी तरह से क्लियर कर पाइएगा, सोच पाइएगा कि क्ला-, अ, COAL DUST EXPLOSION कितना खतरनाक होता है। मीथेन डस्ट एक्सप्लोजन तो आपने सुना होगा, fire damp explosion. COAL DUST EXPLOSION अगर कोई झारखंड बिहार के होंगे वो अगर वीडियो देख रहे हैं तो जो गाय का गोबर होता है, गोईठा, उसको जो दीवार पे मारा जाता है तो वो जितना प्रेशर से जाके चिपकता है, वैसे ही अगर माइंस में COAL DUST EXPLOSION हुआ तो वो पर्सन पे अगर हिट करेगा पर्सन को तो वह ऐसे ही आके वो दीवार में चिपकेगा पर्सन और वहीं पे वो मर जाएगा। ठीक है, तो इसका हम लोग देखते हैं सेकंड पॉइंट कि जब कोल डस्ट एयर में एज अ क्लाउड फॉर्म हो जाता है और जब उससे उसके कांटेक्ट में कौन आता है, सोर्स ऑफ हीट आता है सफिशिएंट लेंथ ऑफ टाइम के लिए, मतलब कुछ पार्टिकुलर टाइम तक वो हीट उससे कोलाइड करता है, उसके बाद क्या होता है, माइंस में एक्सप्लोजन होता है और वो तुरंत समय देखते देखते ही पूरे माइंस में फैल जाता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट इसका देखते हैं, the cloud must be so dense that one can not see through it. अब देखिए COAL DUST EXPLOSION कब होगा, जब क्लाउड बड़ा होगा तब नहीं होगा, बड़ा होना जरूरी नहीं है, क्लाउड भले छोटा रहे लेकिन वो घना रहे, इतना घना रहे कि कोई उस क्लाउड से आर पार ना देख सके, उस कोल डस्ट से आर पार ना देख सके। इसीलिए माइंस में ये प्रोविजन बना हुआ है कि कोल डस्ट को हमेशा साफ करना है। अब कब साफ करना है, कैसे साफ करना है, ये जब हम रेगुलेशन का सीरीज को आगे बढ़ाने के क्रम में बढ़ेंगे तब आपको ये सब बताएंगे, ठीक है। इसका नेक्स्ट पॉइंट है cloud must not dense that one can not see through it. Cloud contain 30 से 40 ग्राम पर metre cube of coal dust, मतलब स्पेस में एक मीटर क्यूब में कितना कोल डस्ट होना चाहिए, 30 से 40 ग्राम एक मीटर क्यूब में, ठीक है। स्पेस में एक मीटर क्यूब में 30 से 40 ग्राम कोल डस्ट होगा तब जाके ये एप्लीकेबल होगा COAL DUST EXPLOSION के, तो बहुत ही ज्यादा चांसेस होगा कि COAL DUST EXPLOSION हो सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट कुछ देखते हैं, कुछ इसका फैक्टर देखते हैं, कौन कौन सा फैक्टर है, क्या ऐसा कंडीशन होगा कि COAL DUST EXPLOSION होगा। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट पॉइंट ये है कि COAL DUST EXPLOSION तब होता है जब कोल डस्ट का साइज 150 माइक्रोन से कम होता है, ठीक है, 150 माइक्रोन से कम होगा तब जाके COAL DUST EXPLOSION होगा। चौथा पॉइंट है इसका presence of sufficient amount of oxygen in air should present. Air में प्रेजेंट अमाउंट में ऑक्सीजन अगर सफिशिएंट अमाउंट में रहा, प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन रहा, तभी जाके ये COAL DUST EXPLOSION होता है। और COAL DUST EXPLOSION से बचने के लिए हम लोग कौन सा बैरियर बनाते हैं, स्टोन डस्ट बैरियर बनाते हैं। अगर आपको स्टोन डस्ट बैरियर पे वीडियो चाहिए, आपको नहीं समझ आता है क्या होता है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कीजिएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। आशा करता हूं कि आपको COAL DUST EXPLOSION अच्छे से समझ आ रहा होगा। एक कहानी के रूप में समझिए, जब कोल डस्ट हवा में लेयर बना देता है, जब क्लाउड बना देता है और उस, उसके ऊपर जब कोई हीट का सोर्स टकराता है, कोलाइड होता है, तब जाए क्या होता है, COAL DUST EXPLOSION होता है। नेक्स्ट पॉइंट इसका देखते हैं, once the explosion started as little as एक gram per cubic metre is sufficient to extend coal dust to other part of mine. Explosion जैसे ही स्टार्ट हो गया तो जरूरी नहीं है कि अब उतना क्लाउड रहना ही चाहिए, एक ग्राम पर क्यूबिक मीटर भी सफिशियंट होता है, पूरे माइंस में वो COAL DUST EXPLOSION को फैला देगा। ये सबसे खतरनाक एक्सप्लोजन होता है COAL DUST EXPLOSION माइंस में, ये एक दो बार हुआ भी है, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको COAL DUST EXPLOSION अच्छे से समझ में आ गया होगा ये क्या होता है। अगर आपको इसका फैक्टर और प्रिकॉशन पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं इस पे जरूर एक वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं कल सुबह के अपने रेगुलेशन के वही सीरीज के साथ, उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए। तब तक के लिए जय हिंद।